Hey student, welcome once again. बच्चों, आज की इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 1g का जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है इसे सॉल्व करना सीखेंगे। यहाँ पर ना आपको इस टाइप से जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 में भी सॉल्व करना पड़ा था। वहाँ मैंने आपको बताया था ना कि जब कभी भी हमारे पास बेस जो हो वो अलग हो और पावर सेम हो जाए तब हम लोग वहाँ पर क्या काम करते हैं, सेम वही चीज़ यहाँ पर भी आपको सॉल्व करना है। तो अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा 1 और 2 में अगर आपको कोई भी डाउट है इस वाले क्वेश्चन में तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और जो मैं नेक्स्ट वीडियोज़ बनाऊँगा आगे की उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखते हैं। तो देखो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है जहाँ पर हमें थ्री के पावर, थ्री के पावर में वन बाई फोर दिया हुआ है और फाइव के पावर में भी वन बाई फोर है। यहाँ पर आप देखोगे तो पावर जो है वो सेम है, जो हमारे बेस हैं वो क्या है अलग अलग है। तो इसका देखो एक फॉर्मूला होता है कि अगर ए के पावर में भी एम हो और उसका मल्टीप्लाई बी के पावर में एम से हो, यानी कि पावर जो है वो सेम हो बस जो बेस हो वो अलग अलग हो, तब हमारा सिंपली ए मल्टीप्लाई बी हो जाता है और एम को हम लोग उतार देते हैं। जैसे वहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन नंबर 2 था, देखो इसमें मैं आपको समझा रहा हूँ, यहाँ पर जो हमारा डिवाइड रहता था तब हम लोग क्या करते थे, पावर जो बेस था उसको एक बार उतार देते थे और पावर्स को आपस में अगर डिवाइड रहता था तो माइनस करते थे और अगर मल्टीप्लाई रहता था तब हम लोग प्लस करते थे। बस उसी का तरीके से यहाँ पर होगा हमारा, यानी ए और बी जो है वो अलग अलग हैं इसलिए उनका हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और जो पावर है वो हमारे पास सेम है तो पावर को एक बार हम लोग कॉमन ले लेंगे। ठीक है, देखो इस तरीके से ये हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई फाइव और पावर में आपका हो जाएगा वन बाई फोर। तो इसको सॉल्व करोगे तो थ्री फाइव जो हो जाएगा फिफ्टीन, पावर में वन बाई फोर, यही हो गया इसका आंसर। कितना सिंपल है, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगर फॉर्मूला पता है तो आप इन क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हो। आइए सेकंड वाला सॉल्व करें। तो देखो ये हमारा सेकंड नंबर का क्वेश्चन है और ये थर्ड है, सिंपली सॉल्व हो जाएगा। बस हमारा ये 2 और 3 का मल्टीप्लाई होगा तो इसको 2 मल्टीप्लाई 3 कर दो और पावर जो है उसको आपस में एक बार कॉमन लिख दो, यानी कि फाइव बाई एट लिख दो। तो 2 3 जो हो जाएगा 6 और पावर में हमारे पास फाइव बाई एट है तो फाइव बाई एट को उतार देंगे। सेम उसी तरीके से यहाँ पर भी हो जाएगा, 6 और 7 का मल्टीप्लाई हो जाएगा ये दोनों बेस का, और जो पावर हमारे पास वन बाई टू है वो कॉमन उतर जाएगा। तो सिक्स सेवन कितना होता है फोर्टी टू होता है, तो फोर्टी टू और पावर में ये वन बाई टू ये उतर गया। तो ये हो गया इनका फाइनल आंसर। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 1 2 3 एकदम सिंपल से क्वेश्चन थे। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, उसे भी मैं आपको एकदम सिंपल मेथड में समझा दूंगा। फोर्थ वाला भी आपने पहले सॉल्व किया है क्वेश्चन नंबर 1 का 4, जो क्वेश्चन नंबर 1 का 4 था ना उसमें आपको ना दो तीन चीज़ें सीखने को मिली है, तो वो आप जरूर देख लेना। वो देखो एग्जाम के पैटर्न से तो मैं नहीं बोलूँगा कि जरूरी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन वो सीख लोगे ना तो आगे के जो क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा ईजी लगने लगेंगे। तो 1 का फोर्थ वाला वीडियो जो है आप जरूर से जरूर देख लेना। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है उसे सॉल्व करना सीखेंगे। Thank you for watching.